नमस्कार, आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो Class 9 से है, Chapter 5th। हम इस चैप्टर में, इस एक्सरसाइज में, इस वीडियो में किसके बारे में बताएंगे? यूक्लिड के बारे में बताएंगे, Euclid Geometry. मैं मानता हूँ यूक्लिड जो मैथमेटिशियन थे, ग्रेट मैथमेटिशियन, इनका ज्योमेट्री में बहुत ही ज़्यादा योगदान है। तो अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ सॉलिड। सॉलिड क्या होता है? सॉलिड जो भी आपको शेप नज़र आता है, जिसका शेप है, साइज है और पोजीशन है, ठीक है। कुछ भी मान के चलिए आपका कोई, मैंने चल मान के चलिए आकृति बना दी, ठीक है। अगर मान के चलिए इसका शेप है, साइज है और इसकी पोजीशन भी है, ठीक है, और इसको हम एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकते हैं, तो उसको क्या कहेंगे? सॉलिड कहेंगे, ठीक है। Shape, size, position and can be moved from one place to other, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पे अगर प्लेस किया जाता है, इसको पलटा जाता है, इसको जगह से उठाया जाता है, तो इसको हम क्या कहेंगे? सॉलिड कहेंगे। अब बात आती है point. A point is that which has no part. देखो ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट, ठीक है। अब हम क्या बोलेंगे? Point which has no length, no breadth, no length, ठीक है, नो ब्रेथ और नो हाइट, ठीक है, जिसकी ना तो ब्रेथ लेंथ है और ना ब्रेथ है ना हाइट है। A point is that which has no part. No part का मतलब कोई हिस्सा नहीं, यानी कि आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं a point is that which has no dimension. No dimension, dimension क्या होती है? लेंथ होती है, ब्रेथ होती है और हाइट होती है, ठीक है। तो ना तो इसकी लेंथ है, ना इसकी ब्रेथ, ना इसकी हाइट। जैसे हमने फिक्स कर दिया a no copin, a no copin is called point, ठीक है। अब लाइन की बात है, a line is breathless length. एक लाइन क्या होती है? लाइन ऐसी होती है जिसकी कोई क्या होती है, चौड़ाई नहीं होती, जिसकी चौड़ाई नहीं होती, ठीक है। लाइन क्या होती है? एक लेंथ जरूर होती है बट उसमें क्या होती है, ब्रेथ नहीं होती। The end of line are point. जैसे जहां पे लाइन, जैसे लाइन यहाँ पे खत्म होगी तो ये क्या होंगे, पॉइंट होंगे। जहां पे लाइन खत्म होती है वो क्या कहलाते हैं, पॉइंट। सरफेस, सरफेस क्या होता है? Which has length and breadth, जिसमें लेंथ होती है और ब्रेथ होती है वो क्या होता है, सरफेस होता है। अब बात आती है यूक्लिड। देखो यूक्लिड ने बताया है एक्सियम के बारे में और Postulate के बारे में। देखो यूक्लिड एक्सियम क्या है, क्या कहता है, देखिए, things Which are equal to same thing are equal to one another. Things which are equal to same thing are equal to one another another. इसका मतलब क्या है, देखो एग्जांपल के द्वारा समझाता हूं। जैसे A is equal to B है, ठीक है, A is equal to क्या है, देखो things which are equal to same thing are equal to one another. A is equal to B है और B is equal to C है, ठीक है। देखो A बराबर B, B बराबर C, तो A और C भी क्या होंगे, बराबर होंगे। क्या होंगे, A और C बराबर। ये यूक्लिड फर्स्ट एक्सियम है। अब सेकंड एक्सियम क्या है, if equal are added to equal, if equal are added to equal the wholes are equal. देखो ये क्या कहता है, किस तरीके से मैं डिफाइन करता हूँ एग्जाम्पल लेके। देखो मान के चलिए अगर आपका दो बराबर दो है, ठीक है, अगर आपने चार इस साइड जोड़ दिया, चार इस साइड जोड़ दिया, तो भी ये क्या रहेगा, इक्वल रहेगा। ये यूक्लिड सेकंड एक्सियम है, ठीक है। थर्ड देखिए, इफ इक्वल आर सबट्रैक्टेड, इसका मतलब क्या है, if equal are subtracted from equal are remainder are equal. मतलब ये क्या कहता है, अगर इक्वल में से इक्वल घटा जाता, जैसे मान के चलिए पांच बराबर पांच है, ठीक है, मैंने बोथ साइड दो घटा दिया, जैसे पांच माइनस दो और पांच माइनस दो, तो क्या बचा, तीन बचा, तीन बराबर तीन, तो यही है। अगर आप इक्वल में से अगर इक्वल को माइनस करेंगे तो जो बचेगा वो भी क्या होगा, इक्वल होगा। ये यूक्लिड थर्ड एक्सियम है। अब फोर्थ पे आइए, things which coincide with one another are equal to one another, यानी कि थिंग्स विच आर कोइंसाइड, जैसे देखिए मान के चलिए ये लाइन है, ठीक है, दूसरी लाइन भी इसके ऊपर पड़ी है, तीसरी लाइन भी इसके ऊपर पड़ी है, तो इसका मतलब क्या है, ये सारे आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। क्या होंगे, इक्वल। कोइंसाइड का मतलब क्या होता है, कोइंसाइड का, कोइंसाइड का मतलब होता है एक दूसरे चिप चिपका, मान के चलिए कि जितनी इसकी लेंथ है इतनी इसकी लेंथ, यानी कि एक दूसरे के ऊपर, अगर मान के चलिए ये है, फिर ये है और फिर ये है, तो तीनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। The whole is greater than the part. देखो होल का मतलब क्या है, जो बड़ा होता है वो उसके पार्ट से बड़ा होता है। जैसे देखिए मान के चलिए ये लाइन है, ठीक है, इस लाइन को मैंने तीन टुकड़े में तोड़ दिया, जैसे इसमें, इसमें और इसमें तोड़ दिया, ठीक है, तीन टुकड़े में तोड़ दिया, तो जो ये इसके पार्ट होंगे ना वो इससे छोटे होंगे, जो ये पार्ट है ना इससे छोटे होंगे। आप ऐसे कह सकते हैं, देखो जैसे इंडिया है, ठीक है, इंडिया किसका पार्ट है, एशिया का, ठीक है, किसका पार्ट है, एशिया का, तो इंडिया एशिया से क्या होगा, छोटा होगा। एशिया तो क्या हो गया, होल, क्या हो गया? होल। और इंडिया क्या हो गया? पार्ट। क्या हो गया? पार्ट। तो इंडिया एशिया से छोटा रहेगा बिल्कुल, एशिया बड़ा होगा, इंडिया क्या होगा? छोटा। क्यों? क्योंकि इंडिया तो एशिया का एक क्या है? पार्ट है। अब सिक्स्थ एक्सियम पे आइए, things which are double of the same thing are equal to one another. यानी मान के चलिए अगर आपका पांच बराबर पांच है, ठीक है, जब आप इसको डबल करेंगे यानी दो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो से इस साइड, दो से इस साइड, तो भी आपका क्या होगा? बराबर होगा। क्या होगा? बराबर। ये क्या था? यूक्लिड सिक्स्थ एक्सियम। सेवंथ पे आइए, things which are half half of halves of, ये क्या कहता है? Things which are halves of the same thing are equal to one another. यानी कि मान के चलिए अगर दस बराबर दस है, जब आप इसका आधा करेंगे यानी कि दो से डिवाइड करेंगे, हाफ मीन्स क्या होता है? हाफ मीन्स क्या होता है? आधा। जब इसको आधा करेंगे तो क्या बचेगा? पाँच बराबर पाँच। इसका मतलब क्या है कि जब कोई थिंग इक्वल है तो उनका हाफ करेंगे तो क्या होगा? वो भी क्या होंगे? इक्वल होंगे। ये हमारा सेवंथ एक्सियम था, ठीक है। अब बात आती है यूक्लिड postulate. Postulate बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार ये भी आता है कि यूक्लिड का फर्स्ट Postulate क्या है, Fifth postulate क्या है। आपको बताते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट मानते हैं तो Fifth postulate को मानते हैं, ठीक है। देखो फर्स्ट Postulate क्या है, a straight line may be drawn from any one point to any other. मतलब क्या कहता है कि एक पॉइंट से स्ट्रेट लाइन है ना, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक गिराई जाती है, जैसे ये हो गया, ठीक है। क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक गिराई जाती है, यानी कि मिलाई जाती है। Straight line may be drawn from any one point to any other point. आप ये भी कह सकते हैं, देखो इसका अगर मैं इसका विस्तृत रूप में बोलूं तो मैं ये कह सकता हूं कि दो पॉइंट से सिर्फ एक लाइन गुजर सकती है, या फिर दो पॉइंट से एक यूनिक लाइन पास हो सकती है। देखो one straight line pass through two point, यानी कि जो वन स्ट्रेट लाइन होती है ना वो क्या होती है, टू पॉइंट से पास होती है। अब जैसे इसको इसके बारे में बता रखा है, जैसे मैं बता रहा हूँ, given two distinct point there is a unique line that passes through them. यानी कि मान के चलिए एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, तो इनमें से जो लाइन गुजरेगी वो क्या गुजरेगी, सिर्फ और सिर्फ एक लाइन, यानी कि यूनिक। यूनिक मीन्स अद्वितीय, जिसके सिवाय कोई नहीं, जिसके बराबर कोई नहीं। तो देखो दो पॉइंट से कितनी लाइन गुजरेगी, सिर्फ और सिर्फ एक लाइन गुजरेगी। अब Postulate जो सेकंड Postulate है, a terminated line can be produced indefinitely. Indefinitely, indefinitely का मतलब क्या है, मान के चलिए आपकी टर्मिनेटेड लाइन है, ठीक है, इसको आप इस तरीके से बढ़ा सकते, जैसे आपकी कोई लाइन है ये इस, इस तरीके से मान के चलिए ये लाइन आपकी, ठीक है। जब आप इसको बढ़ाओगे तो आप टर्मिनेटेड लाइन को इस तरीके से इतना बढ़ा सकते हो, इस साइड भी बढ़ा सकते हो आप, उस उस साइड भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो टर्मिनेटेड लाइन को हम बहुत साइड बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। इंडेफिनेटली का मतलब क्या कि बहुत ज़्यादा, जिसकी कोई लिमिट नहीं होती। अब थर्ड Postulate देखिए, a circle can be drawn with any centre and any radius. अब ये क्या कहता है, देखो एक सर्कल है ना, एक रेडियस से और सेंटर से ही बनता है, हमें पता है। देखो आपने कोई भी सर्कल बनाया, मान के चलिए सर्कल बनाया, तो ये सर्कल कैसे बना होगा, यहाँ पे सेंटर लिया होगा और इतनी इतनी क्या ली होगी, रेडियस, इतनी क्या ली होगी, रेडियस। और आपको पता है रेडियस सर्कल्स के हर पॉइंट से क्या होता है, डिस्टेंस इक्वल होता है। या फिर आपने मान के चलिए बड़ा सर्कल ले लिया, ठीक है, तो बड़ा सर्कल भी आपका सेंटर के बगैर तो नहीं खींचेगा, क्योंकि आप प्रकार लेंगे और दो सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर जितने भी प्रकार खोल के आप कोई भी कर्व खींचते हैं तो क्या आकृति होती है, जब आप उसको बिल्कुल सर्कल के टाइप में वो आपका क्या हो जाएगा, गोल टाइप में सर्कल हो जाएगा। तो सर्कल का क्या होता है, सेंटर होता है और क्या होती है, radius. A circle can be drawn with any centre and any radius. अब जो फोर्थ फोर्थ Postulate है देखिए, वो क्या कहता है, all all right angle are equal to one another. और राइट एंगल, यानी कि कहीं पे मान के चलिए आपने राइट एंगल बना दिया, ठीक है, यहाँ पे आपने बड़ा बना दिया, तो ये क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट, यानी कि ये क्या होते हैं, बराबर होते हैं। क्या होते हैं, बराबर। राइट एंगल हर जगह कितने का एंगल रहेगा, 90 डिग्री का। अब जो Postulate है fifth postulate, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको पैरेलल Postulate भी कह सकते हैं, पैरेलल Postulate, ठीक है। ये क्या कहता है, if a straight line falling, ये फॉलिंग है जी, if a straight line falling on two straight line make the interior angle on the same side of it taken together less than the two right angle triangle, ठीक है, टू राइट एंगल। देखो मैं बताता हूं आपका विस्तृत रूप में क्या है। जैसे मान के चलिए दो आपकी क्या है, कोई भी दो लाइन है, कुछ भी दो लाइन आपकी, ठीक है। जब आप इनके मतलब क्या होता है, इस तरीके से आप लेते हैं, मान के चलिए ये ले लिया आपने, ठीक है। अगर ये आपका देखो, अगर ये आपका ये एंगल और ये एंगल दो राइट एंगल से कम है, देखो दोबारा रिपीट करता हूँ, दो लाइन ले लिया आपने, मान के चलिए ये एंगल और ये एंगल का जोड़ दो राइट एंगल से कम है, यानी कि इन दोनों का जोड़, जैसे ये एंगल ए ले लिया, ये एंगल बी ले लिया, अगर इन दोनों का जोड़ अगर 180 से कम रहेगा तो ये लाइन आपस में एक पॉइंट पर मिलेंगी। क्या होगा, ये आगे बढ़ाने पर इंडेफिनेटली ये मिलेंगी। क्या होंगी? मिलेंगी। और जहाँ पे ये मिलेंगी, जैसे इस तरीके से एक बार एग्जांपल ले लिया मैंने इस तरीके से, जैसे यहाँ मिल गई, मान के चलिए यहाँ मिल गई, तो जो ये एंगल होगा ये टू राइट एंगल से बराबर होगा, यानी कि ये 180 से क्या होगा, कम होगा। मैं दोबारा बताता हूँ, अगर दो स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, अगर उनके ऊपर एक स्ट्रेट लाइन पड़ी हुई है तो जो दोनों एंगल है, ये एंगल और ये एंगल का जोड़ 180 से क्या रहेगा, कम रहेगा, यानी कि टू राइट एंगल से कम रहेगा। तो ये लाइन एक दूसरे को कहीं दूर जाकर मिलेंगी, कहीं दूर जाकर क्या होगा, मिलेंगी। यही क्या है, Fifth postulate. मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, वो क्या कहता है, अगर दो लाइन पे कोई तीसरी लाइन गिराई जाती है तो जो ये एंगल बनते हैं इंटीरियर एंगल, तो जो इनका सम है वो टू राइट एंगल से बड़ा छोटा होगा, यानी कि 180 से राइट एंगल में होते हैं 90, तो टू राइट एंगल में कितना हो गया 180। अगर 180 से छोटा रहता है तो ये क्या होगा, जब आप इसको इनडेफिनेटली बढ़ाओगे तो एक पॉइंट पे जाकर ये मिल जाएगा, यानी कि इसका जो जोड़ है, जो ये एंगल है, ये 180 से कम रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और share कीजिए। धन्यवाद।